हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Mazagon Dock Shipbuilder limited के अंतर्गत apprentice की वैकेंसी आ चुकी है। यहाँ पर डिप्लोमा और ग्रेजुएट apprentice की। दोस्तों अगर आप भी यहाँ से apprentice करना चाहते हो तो आपके लिए अच्छी न्यूज़ है, apprentice की वैकेंसी आ चुकी है। तो इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल बात करेंगे कैसे आपको इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको घर बैठे अपने मोबाइल से आपको फिलअप करना है, क्योंकि आपको पता है यहाँ से apprentice जब आप करते हैं तो इसमें जो है परमानेंट भी वैकेंसी निकल कर आता रहता है, जिसमें आप अगर इससे apprentice किए हैं तभी आप फॉर्म फिलअप कर पाते हैं। तो इससे apprentice करना आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है अगर आप apprentice करना चाहते हैं और यहाँ पर Shipbuilders में आप अपना करियर बनाना चाहते हैं। तो चलिए बात करते हैं कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है। उसके पहले आपको थोड़ा सा वैकेंसी के बारे में बता देते हैं, उसके बाद आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कैसे आपको online application form fill up करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन मैंने आपके सामने ओपन कर लिया है। यहाँ पर वैकेंसी टेबल आप देख सकते हैं। वैकेंसी की बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पर ग्रेजुएट apprentice और डिप्लोमा apprentice की वैकेंसी आई है। सबसे पहले सिविल इंजीनियरिंग की बात करें तो यहाँ पर ग्रेजुएट के लिए दस और डिप्लोमा के लिए पाँच वैकेंसी है। इसका अलावा कंप्यूटर इंजीनियरिंग यहाँ पर ग्रेजुएट के लिए दस, कंप्यूटर डिप्लोमा के लिए पाँच है और इलेक्ट्रिकल के लिए यहाँ पर ग्रेजुएट पच्चीस और डिप्लोमा दस वैकेंसी दिया गया है। इलेक्ट्रॉनिक के लिए यहाँ पर दस वैकेंसी है ग्रेजुएट के लिए और डिप्लोमा के लिए नहीं है। मैकेनिकल की बात करें तो ग्रेजुएट के लिए साठ वैकेंसी दिया गया है और डिप्लोमा के लिए दस वैकेंसी यहाँ पर दिया गया है। इसके अलावा बाकी आप देख लीजिए यहाँ पर स्नातक मतलब नॉर्मल जो ग्रेजुएट है उनके लिए भी है, यहाँ पर बीकॉम के लिए, बैचलर ऑफ कॉमर्स बीकॉम के लिए, और उसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं बीसीए के लिए और यहाँ पर बीबीए के लिए। और अगर आपने जो है बैचलर ऑफ सोशल वर्क में जो है ग्रेजुएशन किया उसके लिए भी वैकेंसी यहाँ पर दिया गया। टोटल वैकेंसी पचास है जो कि नॉन टेक्निकल के लिए दिया गया है। और इसके अलावा देख सकते हैं आपको स्टाइपेंड जो है, स्टाइपेंड अभी apprentice है तो कम ही मिलेगा। यहाँ पर ग्रेजुएट के लिए नौ हज़ार और डिप्लोमा के लिए आठ हज़ार जो है स्टाइपेंड के रूप में दिया जाएगा। बाकी यहाँ पर देखते हैं टोटल वैकेंसी की बात करें तो ग्रेजुएट के लिए यहाँ पर एक सौ सत्तर वैकेंसी है और डिप्लोमा के लिए तीस वैकेंसी है। इस प्रकार यहाँ पर टोटल दो सौ वैकेंसी का apprentice यहाँ पर निकल कर आया है। अब बात करते हैं कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है। बाकी डिटेल आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करके रीड कर लीजिए। तो friends online application form fill up करने के लिए आपको सबसे पहले Mazagon Dock Shipbuilders limited के Official Website पर आना होगा, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप डायरेक्टली इस पेज पर आ सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप सबसे पहले इसका कोई फॉर्म नहीं फिलअप किए हैं, नए यूजर हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको न्यू क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक करके आपको सबसे पहले अकाउंट बनाना होगा। उसके बाद आपको एक यूजर आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा, उसकी हेल्प से यहाँ पर लॉगिन करके फॉर्म फिलअप करना है। लेकिन अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर कैंडिडेट हैं और पासवर्ड भूल गए तो यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करके आप अपना पासवर्ड प्राप्त कर सकते हैं और यहाँ पर लॉगिन डायरेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस बता देते हैं, उसके बाद बताएंगे कैसे फॉर्म फिलअप करना है लॉगिन करके। तो यहाँ पर सिंपली क्रिएट न्यू अकाउंट पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन का फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना टाइटल सेलेक्ट करना है, जो भी मिस्टर मिसेज आप सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आपको फर्स्ट नेम आपको अपना फिलअप कर लेना है सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग। अगर मिडिल नेम है तो मिडिल नेम और लास्ट नेम फिलअप कर लेना है। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए, जेंडर आप सेलेक्ट कर लीजिए, मेल फीमेल जो भी आपका जेंडर है। इसके बाद यहाँ पर नीचे आपको एक ईमेल आईडी फिलअप कर लेना है प्राइमरी ईमेल में, और एक मोबाइल नंबर यहाँ पर फिलअप कर देना है। अल्टरनेट में कोई ज़रूरी नहीं फिलअप करना है। इसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे, अगर आप यहाँ पर फिजिकली डिसेबल्ड कैंडिडेट है तो यस करेंगे, नहीं तो इसको नो कर दीजिए। एक कैप्चा कोड फिलअप कर लीजिए यहाँ पर, और इसके बाद ये सबमिट का ऑप्शन है, इस पर सिंपली क्लिक करना है। सिंपल प्रोसेस है रजिस्ट्रेशन का। इसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज आएगा यहाँ पर कि आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो चुका है और वैलिडेशन लिंक आपके ईमेल पर भेजा जा चुका है। अब आपको अपना ईमेल ओपन करके वहाँ से लिंक को वैलिडेट करना है। तो सिंपली आप जब अपना ईमेल ओपन करेंगे तो देखेंगे यहाँ पर Mazagon Dock Shipbuilder की तरफ से एक ईमेल आया होगा और आपका नाम शो होगा। उसके अलावा यहाँ पर एक लिंक दिया होगा, please click here to validate email. तो इस पर क्लिक करके आपको अपना लिंक को एक्टिवेट करना है, ईमेल को एक्टिवेट करना है जो, जो है पोर्टल है। उसके बाद आपको एक जो है यूजर नेम और एक पासवर्ड मिल जाएगा। उस यूजर नेम और पासवर्ड की हेल्प से आपको यहाँ पर लॉगिन करना है और एक कैप्चा कोड फिलअप कर लीजिए और नीचे देख सकते हैं आपको लॉगिन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप लॉगिन करेंगे आपके सामने इस प्रकार से पेज आएगा और यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले ही एक यहाँ पर शो होगा वैकेंसी। यहाँ पर selection of engineering diploma engineering engineering graduate जो apprentice का वैकेंसी है 2023-24। तो सिंपली आपको इसी पर क्लिक कर लेना है, यहाँ पर टिक कर लेना है और व्यू एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पर क्लिक करेंगे तो इससे रिलेटेड जो क्राइटेरिया यहाँ पर शो होगा कि आपका कितना परसेंटेज होना चाहिए। यहाँ पर देख सकते हैं डिप्लोमा में आपका दिया गया मिनिमम परसेंटेज कितना होना चाहिए, कौन कौन से यहाँ पर ट्रेड एलिजिबल हैं, कौन कौन से यहाँ पर ट्रेड ब्रांच एलिजिबल है, यहाँ पर देख सकते हैं ग्रेजुएशन के लिए और यहाँ पर डिप्लोमा के लिए दिया गया स्टाइपेंड क्या है और यहाँ पर जॉब रिक्वायरमेंट क्या है, ये सब रीड कर लीजिए। और यहाँ पर एज लिमिट भी दिया गया है। इसके बाद ये सब देखने के बाद यहाँ पर चाहे तो आप इसका फुल नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं और नीचे आपको अप्लाई नाउ है, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर I have read पे इंस्ट्रक्शन पे क्लिक करके आपको एक्सेप्ट करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा फॉर्म लंबा है, वीडियो लंबा होगा, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। लेकिन अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर सबसे पहले आपको एन ए टी एस पोर्टल का जो इनरोलमेंट I D है वो आपको यहाँ पर फिलअप करना होगा। तो एन ए टी एस पे आप रजिस्ट्रेशन नहीं किए तो जाकर वहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर सेकेंड आपसे पूछा जा रहा है कि आपने किसी पोस्ट के लिए ऑलरेडी अप्लाई किया है जल्द में, तो यहाँ पर सिंपली नो कर लेना है। अगर अप्लाई किसी पोस्ट के लिए किया है इसके अंतर्गत तो यस करेंगे, नहीं तो इसको नो कर दीजिए। इसके बाद आपका नाम शो होगा। इसके बाद यहाँ पर आपका फादर्स नेम फिलअप करना है, फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम अपने फादर्स का। इसके बाद यहाँ पर जेंडर आपका सेलेक्ट रहेगा, ईमेल मोबाइल शो होगा, इसको कुछ नहीं करना है। नीचे आना है और फिर आपको मैरिटल स्टेटस पे यहाँ पर सेलेक्ट करना है, जो कि मैरिड है या अनमैरिड है। और इसके बाद यहाँ पर डोमिसाइल आप स्टेट सेलेक्ट करना है, कहाँ के रहने वाले हैं। टेस्ट सेंटर यहाँ पर कुछ नहीं करना है, इस पर क्लिक भी नहीं होगा, टेस्ट सेंटर इंपॉर्टेंट नहीं है तो यहाँ पर इसको नहीं करना है। इसके बाद नीचे आएंगे, आपका एज शो हो जाएगा और यहाँ पर रिलीजियन आपको अपना सेलेक्ट कर लेना है, कैटेगरी आप अपना सेलेक्ट कर लीजिए। फीस अमाउंट यहाँ पर शो होगा, तो किसी के लिए कोई फीस नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आप क्या यहाँ पर चिल्ड्रेन आप आर्म्ड फोर्स पर्सनल है तो इससे रिलेटेड है तो यस करेंगे, नहीं तो नॉर्मल कैंडिडेट नो करके रखेंगे इसको।
इसके बाद नीचे आएंगे, आप एड्रेस फिलअप करेंगे, विलेज का नेम, पोस्ट ऑफिस का नेम और जो भी आपका लैंडमार्क होगा, और स्टेट अपना सेलेक्ट करेंगे, सिटी सेलेक्ट करेंगे, पिन कोड देंगे। इसका नेक्स्ट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आप नेक्स्ट पेज पे चले जाएंगे। इसके बाद आपको क्वालिफिकेशन डिटेल फिलअप करने के लिए आएगा, तो यहाँ पर क्वालिफिकेशन डिटेल ध्यान से देख लीजिए। सबसे पहले आपको टेंथ का डिटेल देना है, एसएससी मतलब सी, आपको टेंथ का डिटेल देना है। तो यहाँ पर अपने कॉलेज या इंस्टीट्यूट का नेम फिलअप करेंगे, एडमिशन डेट आप सेलेक्ट करेंगे और पासिंग डेट आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद कितना परसेंटेज आप यहाँ पर भरेंगे और कोर्स टाइप फुल टाइम है या पार्ट टाइम जो भी सेलेक्ट करेंगे, और डिवीजन किस डिवीजन से पास हुए हैं ये सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको टेक्निकल क्वालिफिकेशन मतलब यहाँ पर देना है कि आपने डिप्लोमा किया है या ग्रेजुएशन किया है, तो डिप्लोमा किया तो डिप्लोमा, ग्रेजुएशन किया तो ग्रेजुएशन सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर कौन से कॉलेज या इंस्टीट्यूट से किया है और कब एडमिशन लिया था, कब पास आउट हुए हैं, कितना परसेंटेज है। इसके बाद अगर आप एलिजिबल होंगे तो यहाँ पर एलिजिबल का ऑप्शन आ जाएगा। इसका फुल टाइम है तो फुल टाइम सेलेक्ट करिए, कौन से डिवीजन से पास किए हैं और कौन से ब्रांच से पास किए हैं, तो यहाँ पर देखेंगे डिप्लोमा सेलेक्ट करने पर ये चार ब्रांच का ऑप्शन आएगा। ऐसे ग्रेजुएट सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर और सारे ऑप्शन आएंगे, उसमें से जो भी आपका ब्रांच है जिस कोर्स से आपके हैं सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद एडिशनल क्वालिफिकेशन कोई है, जैसे आपने ट्वेल्थ किया है या कोई और क्वालिफिकेशन है तो यहाँ पर दे सकते हैं, नहीं तो ये कुछ नहीं करना, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो चलिए नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, ये डिटेल आपका सेव हो जाएगा। अब नेक्स्ट डिटेल यहाँ पर आ जाएगा इस प्रकार से। यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आपके पेरेंट्स जो है एम्प्लॉय हैं Mazagon dock Shipbuilders limited में हैं तो यस करेंगे, नहीं तो इसको नो करके नेक्स्ट कर दीजिए, नेक्स्ट स्टेप पे चले जाएंगे। इसके बाद इस प्रकार का पेज आएगा, यहाँ पर फोटो सिग्नेचर अपलोड का। तो फोटो सिग्नेचर कैसे करना है यहाँ पर देख सकते हैं, आपको साइज बताया गया है कि मिनिमम जो आपका साइज होगा सबसे पहले जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करना है, और मैक्सिमम जो साइज है फोटो के यहाँ पर 700 केबी दिया गया है, मतलब अच्छी क्वालिटी में आप फोटो अपलोड कर सकते हैं। ऐसे सिग्नेचर का भी यहाँ पर मैक्सिमम साइज आपको 700 केबी दिया गया है, इसके अंडर में अपलोड करना है। अपलोड करने के लिए यहाँ पर ब्राउजर पर क्लिक करके फोटो और सिग्नेचर सेलेक्ट करेंगे, अपलोड हो जाएगा। तो देख सकते हैं जैसे आप फोटो यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे इस प्रकार से शो हो जाएगा, ऐसे सिग्नेचर आप सिलेक्ट करेंगे यहाँ पर शो हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब इसके बाद फोटो सिग्नेचर के बाद डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट देख सकते हैं कौन कौन से करना है। टेंथ का सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है, और डिप्लोमा की है तो डिप्लोमा का सर्टिफिकेट, ग्रेजुएशन की है तो ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट अपलोड करना है। ये भी आपको यहाँ पर सात सौ के बी के अंदर में मैक्सिमम साइज सात सौ के बी दिए गए, इसके अंडर में आपको अपलोड करना है। इसके अलावा एडिशनल डॉक्यूमेंट भी, एडिशनल डॉक्यूमेंट में क्या है, बर्थ सर्टिफिकेट के लिए आपको अपना हाई स्कूल मतलब टेंथ का सर्टिफिकेट अपलोड कर सकते हैं, या कोई वैलिड आईडी प्रूफ आपको अपलोड करना है। इसके बाद अगर आप रिजर्व कैंडिडेट है जैसे एस सी एस टी या ओबीसी कैंडिडेट है तो आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट भी आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा सात सौ के बी के अंदर में। डॉक्यूमेंट जो होगा आपका पीडीएफ में होगा, पीडीएफ में आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। जैसे अपलोड करके नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे ऐसा पेज आ जाएगा, यहाँ पर सारा डिटेल आपका शो होगा, फोटो और बाकी सारा डिटेल यहाँ पर डॉक्यूमेंट आप देख सकते हैं, जो क्वालिफिकेशन का डिटेल।
डॉक्यूमेंट चाहें तो यहाँ पर व्यू पर क्लिक करके देख सकते हैं। नीचे आपको डिक्लेरेशन मिलेगा, सिग्नेचर मिलेगा और यहाँ पर फाइनल सबमिट का ऑप्शन मिलेगा। सिंपली सब डिटेल ओके, तो अब आपको फाइनल सबमिट करना है, नहीं तो एडिट करके करेक्शन कर सकते हैं। इसके बाद आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन यहाँ पर सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। यहाँ पर आ जाएगा thank you for submitting application form यहाँ पर apprentice के लिए। आप चाहें तो उसका स्टेटस जाकर देख सकते हैं, यहाँ पर होम पेज पर जाकर आप देख सकते हैं स्टेटस कॉलम में। तो यहाँ देख सकते हैं ऊपर जो होम का ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करते ही जो फॉर्म आप फिलअप किए यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर सबमिटेड सक्सेसफुली हो चुका है। व्यू फॉर्म पर क्लिक करके आप अपना फाइनल प्रिंट आउट देख सकते हैं। और पेमेंट तो यहाँ पर करना नहीं था और लास्ट डेट यहाँ पर अप्लाई का जो है 11 जनवरी 2024 रखा गया है, इसके पहले आपको अप्लाई कर लेना है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो Like और Share कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। साथ ही साथ जो है चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।